जिया का कहना है कि elvish yadav जो है वो पुनीत और बेबिका का मिक्सचर है, दोनों को मिला करके ये बना है। एक चीज तो साला मुझे समझ में नहीं आ रहा, मैं लाइव फीड देखूं या फिर जो मेन एपिसोड आता है एक घंटे का वो देखूं, क्योंकि लाइव फीड जो है वो दो दिन आगे चल रहा है और एपिसोड जो है वो दो दिन पीछे। तो कल के दिन में ashika bhatia और elvish yadav जो है घर पे एंट्री ले चुके हैं। इनको क्यों बुलाया गया है मुझे बताने की जरूरत नहीं है। वाइल्ड कार्ड एंट्री का मतलब समझाने के लिए ये बंदा एकदम परफेक्ट है, एकदम सा वाइल्ड। घर में घुसते ही भाई साहब ने रोस्टिंग की शुरुआत कर दी। हर कोई ये जानना चाह रहा था कि बाहर में हम कैसे लग रहे हैं, लेकिन इस भाई साहब ने कहा मुझे कुछ पता ही नहीं है, क्या बात कर रहे हैं, मुझे बस ऐसे ही बोला गया, मैं आ गया। उसके बाद से elvish yadav कहने लगा कि मैं सबसे पहले उस इंसान को देखना चाहता था जो कि भाई कुछ नहीं कर रहा है, तो मैं सिर्फ तुझे देख करके आया हूँ भाई। मतलब अविनाश ने, मतलब अविनाश को फुल्ली रोस्ट किया जा रहा है भाई, आते ही क्या प्यार प्यार से रोस्ट कर रहा है। पहले दिन की सुबह हुई और उसके बाद से एक कांड हो गया जहां पे एल्विश और अभिषेक सुबह सुबह बात कर रहे होते हैं कि भाई कौन जनता है यहाँ पे, कौन सबसे लूज खिलाड़ी है, और उस चीज को सुन लेती है jiya shankar. और jiya shankar सुनने के बाद से जो है इस चीज पे जो रिएक्ट की, वो रिएक्शन ये था कि ये पुनीत और बेबिका का मिक्सचर है। भाई ये लोग कौन सी दुनिया में है, इनको, इन लोगों को खुद नहीं पता कि ये किससे भिड़ने जा रहे हैं। भाई ये भाई साहब सोशल मीडिया में कुछ अलग आग लगा करके रखते हैं, खास करके कंट्रोवर्सी के लिए तो बहुत ज्यादा जाने जाते हैं। ऑनेस्टली बताऊं तो elvish yadav को मैं ज्यादा तो नहीं देखा हूं, लेकिन जितनी बार भी देखा हूं ओनली बिकॉज ऑफ कंट्रोवर्सी। आप बताना आप elvish yadav को फर्स्ट टाइम किस वजह से जाने थे, बिकॉज ऑफ कंटेंट या बिकॉज ऑफ कंट्रोवर्सी? और अभी भी इस घर के अंदर में जितने भी टीवी स्टार है ना भाई, उनके हिसाब से यही है कि ये लोग है ही कौन। पर जहां तक मैं समझ पा रहा हूं इनको जरा भी अंदाजा नहीं है कि क्या होने वाला है। वैसे जैसे ही elvish yadav ने घर पे एंट्री मारी, सबसे पहला अगर किसी का फेवरेट बना बंदा तो वो थी बेबिका। और बेबिका का जो रूप है वो सब धीरे धीरे बता रहे थे, और इस चीज को ना जानने का जो एक्टिंग किया ना भाई ने, उसे समझ में आता है कि ये भाई साहब चलता फिरता रोस्ट का दुकान है भाई। वो कहता है कि इस घर के अंदर में सबसे शांत सबसे स्वीट तो तुम ही हो, पता नहीं लोग तुम्हें क्यों इतना बुरा कहते हैं, मैंने तो तुम्हें बहुत अच्छा पाया है। एक सीनियर में कहती है कि तुम्हारी उम्र जो है वो अस्सी साल तक की है, तो कहता है अगली बार में मेरी उम्र कम तो नहीं कर दोगे ना। ओ भाई क्या होने वाला है। अब ऐसा लग रहा है कि जियो सिनेमा में जो व्यूअरशिप है वो और ज्यादा बढ़ने वाला है। elvish yadav सोशल मीडिया में क्या पावर रखता है उस चीज को अभिषेक ने खुद कह दिया कि इस बंदे के अंदर में फैन बेस तो बहुत ज्यादा है, जबकि भाई से सिर्फ दो मिलियन ज्यादा सब्सक्राइबर है। वहीं अगर ashika bhatia की बात की जाए तो घुसते ही वो कोल्ड वॉर शुरू हो चुका है कि हाँ मैं तो तेरे साथ सोने के लिए मरा जा रहा हूँ, वो भी कहती है तेरे साथ सोने के लिए मरी जा रही हूँ। मतलब नए नए घर पे एंट्री मारे हैं और अभी इनको सोने का जगह नहीं मिला है। पर जो कुछ भी हो, अगली सुबह और आने वाला हफ्ता बहुत ही दमदार होने वाला है। और जहां तक मैं सोच रहा था कि एल्विश वर्सेस अभिषेक हो जाएगा, क्योंकि ये दो यूट्यूबर है आपस में ही भिड़ जाएंगे, लेकिन अभी फिलहाल जो है दोस्ती वाला याराना वाला सीन दिख रहा है। पूरा घर जो है elvish yadav को अपने ग्रुप में लेने की सोच रहे हैं। तो वहीं पे पूजा भट्ट क्या सोच रही है कि ये बंदा खुद से चल करके आएगा और मुझसे बात करेगा। आते ही इनको और बेबी का दोनों को ही रोस्ट कर चुका है कि इस घर में सभी मेरी बहनें हैं सिवाय दो जन को छोड़ करके। शॉकिंग था सुनने के लिए, लेकिन भाई साहब ने जवाब में कहा कि वो दोनों तो आंटी है। तो भाई काफी मजेदार होने जा रहा है सीन। आपका क्या कहना है आप बताओ, आपको कैसा लग रहा है कमेंट सेक्शन में लिख करके जरूर बताना। चैनल पे नए हो तो ऐसे और भी अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल का बटन दबाओ। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहो, मस्त रहो, जबरदस्त रहो।